ग्लैंड को हाइपोफाइसिस के नाम से भी जाना जाता है। Pituitary gland का जो वेट है zero point one, zero point five से एक ग्राम तक होता है। Pituitary gland में टू लोब्स पाई जाती हैं, जिसे एडिनोहाइपोफाइसिस या एंटीरियर पिट्यूटरी कहते हैं, न्यूरोहाइपोफाइसिस या पोस्टीरियर pituitary gland कहते हैं। एंटीरियर pituitary gland से कुछ छः तरह के हार्मोन निकलते हैं जो आपको अपनी स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। नंबर एक है ग्रोथ हार्मोन, जीएच का मतलब है ग्रोथ हार्मोन। इसे जो इसका टारगेट, जो अपनी बॉडी में ये कहाँ पर जाकर अपना हार्मोन छोड़ेंगे वो इसके सामने दिखाया गया। टारगेट टिश्यू मीन्स जहाँ पर ये अपना इफेक्ट छोड़ेंगे, मोस्ट टिश्यू में। ग्रोथ पूरी बॉडी में होती है ना, तो ये मोस्ट टिश्यू पे अपना ग्रोथ हार्मोन छोड़ेंगे। नंबर दो पे है T S H, thyroid stimulating hormone. तो इसका जो टारगेट स्थल है इसका थायराइड ग्लैंड है। तीसरा है एडिनोकोर्टिकोट्रोपिक हार्मोन, आपको बुक में भी इसी नाम से मिलेंगे तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, उसमें सेम का सेम ये आपको हार्मोन दिखाई देंगे। तो तीसरा हार्मोन है, इसका जो टारगेट टिश्यू है एड्रिनल कॉर्टेक्स। ये कहाँ पाई जाता है? ये किडनी के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड के अंदर। एड्रिनल ग्लैंड के भी टू पार्ट्स होंगे, तो उसमें एड्रिनल कॉर्टेक्स में ये ए सी टी एच अपना हार्मोन छोड़ता है। पीयूष ग्रंथि ए सी टी एच के नाम से अपना हार्मोन छोड़ता है। फिर है प्रोलैक्टिन हार्मोन, जो पीयूष ग्रंथि से निकलता है। अगर पीयूष ग्रंथि से निकलता है, इसका टारगेट टिश्यू है ब्रेस्ट पार्ट। नेक्स्ट है एंटीरियर pituitary gland से जो निकल रहा है हार्मोन, गोनेड हार्मोन जिसे कहते हैं जी एन, उससे कुछ टू टाइप के हार्मोन निकलते हैं, एफ एस एच और L H. F S H का मतलब है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जिसके टारगेट टिश्यू है ओवरी एंड टेस्टिस। अब है thyroid stimulating hormone. Thyroid stimulating hormone के जो इफ़ेक्ट हैं आपको इसमें दिखाई दे रहे हैं। ये क्या करता है, ये थायराइड ग्लैंड से निकलने वाले थायरॉक्सिन हार्मोन पर, प्रोलैक्टिन हार्मोन जो ये मैमरी ग्लैंड को प्रेरित करता है। नेक्स्ट है एडिनो कॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन, जो ये क्या करता है ब्लड में ए सी टी एच को, गोनेडोट्रोपिक हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन कहते हैं। ये मेल में तो जो एल एच है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन टेस्टोस्टेरोन को प्रेरित करता है और फीमेल में प्रोजेस्टेरोन को हार्मोन को प्रेरित करता है। और एफ एस एच जो है ये मेंस्ट्रुएशन के लिए भी फीमेल में रिस्पॉन्सिबल है। अब हाइपोथैलेमस से एंटीरियर और पोस्टीरियर से निकलने वाले हार्मोन आपको इस चार्ट में अच्छे से दिखाए गए हैं। आप इस चार्ट को आप अपनी कॉपी पे बनाओगे।